Previous year question paper 2023 class 10 chapter 5। Chapter 5 जो है arithmetic progression. Arithmetic progression से पहले चार चैप्टर की वीडियो बना दिए गए। अगर आपने नहीं देखा प्लेलिस्ट में जाइए, वन बाय वन करके हर एक चैप्टर के वीडियो देखिए। जितने भी 2023 में क्वेश्चन पूछे गए थे उनको डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ समझाया गया और बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट साथ यूज करा गया। आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है, बहुत ही मजा आने वाला है। चलते हैं आपके क्वेश्चन की तरफ। Hello everyone, welcome to Challenger Classes. Channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, आज का जो क्वेश्चन दिया गया, ये क्वेश्चन दिया है कि the ratio of the 11th term to the 18 term of an AP is 2:3। ये बोले 11 टर्म का रेशियो 18 टर्म के रेशियो, 11th और 11th और 18 टर्म का रेशियो जो दिया गया 2:3 दिया गया। Find the ratio of fifth term and 21 term. हमें रेशियो फाइंड करना किसका, फिफ्थ टर्म और 21 टर्म का। और ऑल्सो फाइंड क्या करना है, रेशियो फाइंड करना सम ऑफ फिफ्थ टर्म्स और किसके टर्म, 21 टर्म। हमें स्टार्टिंग से 5 टर्म का सम करके रेशियो लेना है किसके साथ, स्टार्टिंग से सम करके 21 टर्म के, फर्स्ट 21 टर्म का। तो चलिए पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं कि क्वेश्चन में क्या-क्या गिवन है, फिर क्वेश्चन को कैसे करने वाले हैं, क्वेश्चन को कौन सा कॉन्सेप्ट यूज करने वाले हैं, क्या चीजें आपको दिक्कत करने वाला, सब चीजें हम डिस्कस करेंगे इसमें। तो फटाफट क्वेश्चन को एक बार आप रीड कर लीजिए जिससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, गिवन में दिया हुआ है कि ए इलेवन अपॉन में ए एटीन, ये 18 दिया हुआ है, ये किसके बराबर दिया हुआ, ये बराबर दिया हुआ two ratio two ratio three के दिया हुआ, ये गिवन है हमें क्या है। ठीक है, दूसरा क्या दिया हुआ है कि find the ratio of fifth term. हमें फाइंड करना है फिफ्थ टर्म का रेशियो, हमें फिफ्थ टर्म का रेशियो फाइंड करना है और किस टर्म के साथ फाइंड करना है, a fifth term divide by ये 21 टर्म। ठीक है, ये फाइंड करके बताना है। और इसके साथ साथ क्या करना है, sum of fifth term find करना है और सम ऑफ 21 टर्म को फाइंड करके बताना है। ठीक है, ये चीजें फाइंड करके बताना है। चलते हैं क्वेश्चन में। देखो करने के लिए सबसे पहले आपको क्या सोचना है कि इस क्वेश्चन में कौन से फॉर्मूले और कौन सा कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है। ठीक है, बहुत ध्यान समझिएगा, मैं कॉन्सेप्ट और फॉर्मूला यही समझा दूंगा, बाकी क्वेश्चन उधर कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। तो अगर कहीं पर ऐसे आपको A one, A two, A three करते करते ए एन तक कोई भी एक एपी दिया हुआ, क्या दिया हुआ, एपी दिया हुआ, एपी दिया हुआ। एपी क्या होता है, कहीं से भी दो टर्म का डिफरेंस करिए वो सेम आना चाहिए, कहीं से भी दो टर्म का डिफरेंस करिए, वो भी बड़े टर्म में से छोटे टर्म का माइनस करेंगे।
बड़े नंबर में से नहीं, बड़े टर्म ए थ्री में से ए टू करोगे, ए फोर में से ए थ्री को करोगे, तब आपका सेम दिखना चाहिए। चलिए ये तो समझ में आ गया आपको। अब अगर हमें कहीं पर इन सारे टर्म में से कोई एक स्पेसिफिक टर्म निकालना हो, जैसे मैंने बोला ए एन निकालना, लास्ट वाला टर्म निकालना है, तो जो उसका फॉर्मूला होता है A plus N minus one D होता है। क्या होता है, A plus one minus N minus one D होता है, ठीक है। अगर कहीं से मैंने बोला कि यहां से लेके लास्ट टर्म के सम निकालिए, मतलब हमें A one plus A two plus A three plus ऐसे करते करते क्या करना, प्लस ए एन करना है। ये ए पी में, किसमें, ए पी में, तो हमें क्या करना है, एस एन निकालना है, तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा N by two two A two A plus N minus one D, ये हो जाएगा इसका फॉर्मूला। या ये अभी हम इसमें इन्हीं दोनों फॉर्मूले के यूज करने वाले हैं, इन दोनों फॉर्मूले से ही हम क्या करेंगे, सारी वैल्यू फाइंड करेंगे। तो चलिए आपको तो समझ में आ गया कौन सा फॉर्मूला है। ये किसी भी टर्म को निकालना, ये कितने टर्म का, मतलब कहां से लेके कितने टर्म का सम करेगा, मतलब वन से लेके एन टर्म को बोलोगे फर्स्ट एन टर्म का सम हो गया, तो इसका फॉर्मूला ये हो गया, सम करके बताएगा। ये केवल केवल किसी बीच में से कोई एक टर्म, मैंने बोला हंड्रेड टर्म का वैल्यू बताइए, तो इस वाले फॉर्मूले का यूज करोगे। अगर मैं बोला स्टार्टिंग से लेके हंड्रेड टर्म का सम करना है, तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। तो चलिए ये समझ में आ गया। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं जो क्या करना है, ratio of the eleven term to the, पहले हमें ये दिया हुआ है उसके हिसाब से ये टर्म की वैल्यू दिया हुआ है, इसका मतलब हम टर्म वाला टर्म वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो यहां से क्या होता है कि जैसे ध्यान से देखने की कोशिश करिएगा, अगर यहां एन की वैल्यू, एन की वैल्यू इलेवन पुट कर दो, एन की वैल्यू इलेवन पुट करोगे तो इलेवन में से एक कम हो जाएगा, तो सीधे लिख सकते हैं ये क्या हो जाएगा, A plus ten D, A plus ten जितना होता है वहां से एक कम कर दीजिए, केवल एन की वैल्यू गिवन है, इसके अपॉन में क्या दिया हुआ ए प्लस कितना हो जाएगा सेवनटीन डी हो जाएगा, इधर कितना हो जाएगा रेशियो में टू रेशियो थ्री हो जाएगा। अब इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा three A, three A plus thirty D, thirty D equal to क्या हो जाएगा टू ए प्लस इसका मल्टीप्लाई इन दोनों टर्म में हो रहा है, इसके साथ हुआ और इसके साथ भी होगा, थर्टी फोर डी हो जाएगा, ठीक है। अब ए वाले को एक साथ लाइए, three A minus two A हो जाएगा, और डी वाले के एक साथ ले जाइए, थर्टी फोर डी माइनस कितना हो जाएगा थर्टी डी हो जाएगा। इसको माइनस करेंगे तो ए इक्वल टू कितना हो जाएगा फोर डी हो जाएगा। एक रिलेशन पता चल गया। देखो हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है, हम जिस क्वेश्चन तक जाने वाले हैं उस क्वेश्चन तक पहुंचने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, कोई ना कोई ए या डी की वैल्यू निकालना है। हमें यहाँ ए की वैल्यू मिल गया जो किसके बराबर मिला फोर डी, बहुत अच्छा है। अब आगे सोचने वाले हैं जो हमने कि क्या, कि हमें क्या फाइंड करना है, हमें जो फाइंड करना है ये फाइव अपॉन में ए ट्वेंटी वन फाइंड करना है। इसको अगर फाइंड करना तो हम लिख क्या सकते हैं, इससे एक कम होगा बट डी के साथ, तो यहां हो जाएगा फोर डी और यहां पर क्या हो जाएगा ए प्लस ट्वेंटी डी हो जाएगा, ए प्लस कितना हो जाएगा ट्वेंटी डी हो जाएगा। अब इसमें हम वैल्यू पुट कर देते हैं, ए की वैल्यू, ए की वैल्यू कितना आया, ए बराबर फोर डी आया, तो यहां पर हमने ए की वैल्यू फोर डी पुट कर देते हैं, प्लस यहां पर भी फोर डी है अपॉन में यहाँ पर भी फोर डी आ जाएगा प्लस ट्वेंटी डी हो जाएगा। अगर हम इसको सॉल्व करें तो eight D, eight D upon में कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर डी हो जाएगा, और डी से डी कैंसिल हो गया, एट से भी कैंसिल करेंगे तो वन और थ्री हो जाएगा, तो कितना आ गया, वन रेशियो थ्री हो गया। तो हमारे पास जो आंसर में आया, आंसर में आया ए रेशियो ये ट्वेंटी वन का वो कितना आया, वन रेशियो थ्री आया। एक का तो आंसर मिल गया। अब दूसरे का आंसर हमें जाना है। दूसरा क्या पूछा गया है, दूसरा कि स्टार्टिंग से मतलब फर्स्ट फिफ्थ टर्म रेशियो लेना है किसके साथ, फर्स्ट ट्वेंटी वन टर्म। तो इसके बाद हम आते हैं उसको बात करते हैं। एस फिफ्थ अपॉन में ये ट्वेंटी वन हो जाएगा। अब यहाँ एस एन का फॉर्मूला है, ये बोले कि सम का, तो एस एन का फॉर्मूला ये होता है एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one D, ठीक है। चलिए यहां पर हमने लगा देते हैं, एन की वैल्यू हो गया five by two, five by two और टू ए, और फाइव में से एक माइनस करोगे तो फोर डी हो गया, फोर डी हो गया, और नीचे क्या आ जाएगा twenty one by two, twenty one by two, two A plus twenty D ये आ जाएगा। ये देखो टू से टू कैंसिल हो गया, तो बचा कि यहाँ पर फाइव पॉइंट में ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई, ये यहाँ देखो ए की वैल्यू कितना आ चुका था, ए की वैल्यू फोर डी आया, तो ए की वैल्यू फोर डी पुट करिए, ए की वैल्यू फोर डी पुट करेंगे, प्लस यहाँ हो जाएगा फोर डी अपॉन में टू ए के जहां पर हमने फोर डी पुट कर रहे हैं, plus twenty D, twenty D ये हो गया, और आ जाएगा फाइव पॉइंट में ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई, यहाँ हो जाएगा eight D, eight D plus four D upon में यहाँ eight D plus twenty D. अब थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, तो फाइव पॉइंट में ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई यह आ जाएगा ट्वेल्व डी अपॉन में ट्वेंटी एट डी, ये डी से डी कैंसिल, इसको थ्री फोर से कैंसिल, फोर थ्री जा ट्वेल्व और फोर सेवन जा होता है, तो यहां से आ जाएगा फाइव अपॉन में ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में सेवन, ये थ्री से थ्री कैंसिल कर दीजिए सेवन, तो ऊपर बचा फाइव और नीचे सेवन सेवन का मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा फोर्टी नाइन। मतलब अगला जो क्वेश्चन का आंसर आया, अगले क्वेश्चन का जो आंसर आया हमारा एस फाइव का रेशियो एस ट्वेंटी वन का, तो आ जाएगा वो five ratio five ratio forty nine, ये बन गया, ये आ गया। क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, नहीं आया होगा तो फिर से दोबारा रिपीट करके देखिए, बहुत ही सिंपल तरीके से समझाया गया। और क्वेश्चन अगर बहुत अच्छे से समझ में आया तो आपका एक कमेंट बनता है कि कितना आप तक ये वीडियो पहुंच रहा है, कितना आपको समझ में आ रहा है सारे चीजों में, तो आपके लिए कितना हेल्पफुल है। चलते और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करिए जिससे उनका भी फायदा हो पाए और उनको भी आपके द्वारा मदद मिल पाए। तो चलते हैं, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।